हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम हिंदी के महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्नों को देखेंगे जो 2024 में होने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए ये सभी प्रश्न बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। फ्रेंड्स, आपसे 100 परसेंटेज का गारंटी देते हैं कि यही सब प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आने वाला है। फ्रेंड्स, आप सिर्फ इन प्रश्नों को एक कॉपी पे लिखिएगा जिससे आप इनका बार बार रिवीजन कर सकते हैं और बोर्ड के एग्ज़ाम में इन प्रश्नों का रिवीजन करके आप यदि जाते हैं तो आपको 100 परसेंटेज की गारंटी देते हैं कि आप 20 में 20 बहुविकल्पी में से 20 नंबर प्राप्त करेंगे। ठीक है, आज ये हिंदी का पार्ट टू है जिसमें आज हम 20 क्वेश्चन बहुविकल्पी देखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आपके सामने पहला सवाल है कि अपना अपना भाग्य कहानी के लेखक हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे आपका एक कहानी दिया गया है, अपना अपना भाग्य। इस कहानी के लेखक कौन है? जो इसका ऑप्शन है आपके सामने, जैनेन्द्र कुमार, मुंशी प्रेमचंद्र, जयशंकर प्रसाद या महादेवी वर्मा। तो फ्रेंड्स, अपना अपना भाग्य कहानी के जो लेखक हैं जैनेन्द्र कुमार है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए होगा। तो फ्रेंड्स आप याद रखिएगा कि अपना अपना भाग्य कहानी के लेखक कौन है? जैनेन्द्र कुमार। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जितने भी प्रश्न लिए गए हैं आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। ठीक है, आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, उन प्रश्नों को जरूर लिख लीजिएगा और साथ में वीडियो यदि आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और यदि चैनल पे नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें। ठीक है, देखिए दूसरा सवाल आपका है कि मधुआ कहानी के रचनाकार है। ठीक है, अब आपको बताना है कि जो मधुआ कहानी है इसके रचनाकार कौन है। ऑप्शन है प्रेमचंद्र, जयशंकर प्रसाद, यशपाल या किशोरी लाल। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे मधुआ कहानी है, इसके रचनाकार जो है जयशंकर प्रसाद जी हैं। तो इसका सही जवाब होगा बी। ठीक है, जयशंकर प्रसाद ने मधुआ कहानी को लिखा है, साथ में आप याद रखिएगा। ठीक है, आपके सामने अगला नंबर का क्वेश्चन है, तीसरा नंबर का, कि निम्न में से हिंदी की पहली कहानी के रूप में मान्य है। देखिए फ्रेंड्स ये प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, देखिए इसमें क्या है कि निम्न में से हिंदी कहानी का पहली पहली कहानी के रूप में मान्य है। तो देखिए ऑप्शन है कलाकार दंड, दूसरा भाग्य और पुरुषार्थ, तीसरा ऑप्शन है इंदुमती, चौथा ऑप्शन आत्माराम। तो फ्रेंड्स देखिए जो पहली कहानी है वो इंदुमती है, तो इसका सही जवाब होगा सी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा कि हिंदी की पहली कहानी के रूप में मान्य कौन सा है फ्रेंड्स, तो इंदुमती। इस सवाल को आप जरूर याद रखिएगा, आपके पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। समझ में आ गया फ्रेंड्स। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स अगला नंबर का सवाल है कि मधुआ किस विधा की रचना है। देखिए फ्रेंड्स इसके पहले मधुआ जो कहानी है इसके रचनाकार कौन थे? जयशंकर प्रसाद। आपको पता है कि मधुआ कहानी के जो रचनाकार हैं कौन है? जयशंकर प्रसाद। इसको जरूर याद रखिएगा फ्रेंड्स, जयशंकर प्रसाद, ठीक है, जयशंकर प्रसाद जी हैं। तो देखिए अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या है कि मधुआ किस विधा की रचना है। तो देखिए आपको बताना है कि मधुआ जो एक कहानी है, उपन्यास है, रेखाचित्र है या निबंध है। तो फ्रेंड्स आपको अभी प्रश्न कराए थे कि मधुआ एक कहानी है, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ए वाला करेक्ट होगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है पांचवा नंबर का कि पर्दा जो कहानी है इसके रचनाकार कौन है? ऑप्शन है जैनेन्द्र होंगे या यशपाल होंगे या शिवानी होंगे या महादेवी वर्मा जी होंगे। देखिए यहाँ पे जो पर्दा है इसको याद रखिएगा कि पर्दा क्या है, कहानी है, ठीक है। इसको साथ में याद रखिएगा, पर्दा क्या है, कहानी है। इसके रचनाकार कौन है? जयशंकर प्रसाद जी है। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा बी कि पर्दा कहानी के रचनाकार यशपाल सिंह, यशपाल है, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही बी वाला करेक्ट होगा। अगला सवाल है, देखिए फ्रेंड्स ये भी आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस पर आप ज़्यादा ध्यान दीजिएगा कि नमक का दरोगा के कहानीकारक है, यानी कि जो नमक का दरोगा कहानी है इस रे, इसके रचनाकार कौन है या कहानीकारक कौन है। तो ऑप्शन है जैनेन्द्र कुमार होंगे, जयशंकर प्रसाद जी होंगे या मुंशी प्रेमचंद्र या महादेवी वर्मा। तो फ्रेंड्स आप सभी को पता होगा कि जो नमक का दरोगा के कहानीकारक है वो कौन है, मुंशी प्रेमचंद्र जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा सी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए सातवां नंबर का सवाल है, रानी नागफनी की कहानी के लेखक कौन है, ठीक है। देखिए रानी नागफनी की कहानी के लेखक कौन है? ऑप्शन है महादेवी वर्मा है, हरिशंकर परसाई हैं या जैनेन्द्र कुमार हैं या यशपाल है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे रानी नागफनी की कहानी है, ठीक है। रानी नागफनी क्या है, एक कहानी, इसको याद रखिएगा। फिर रा, रानी नागफनी के लेखक कौन है, तो हरिशंकर परसाई है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, बी वाला आपका करेक्ट होगा कि हरिशंकर परसाई ने रानी नागफनी की कहानी को लिखा है, ठीक है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है जो कि इम्पोर्टेंट है, इस पर आप भी इम्पोर्टेंट कर लीजिएगा। इंदुमती को आप, इंदुमती जो कहानी है इसको बार बार पेपर में पूछता है कि इंदुमती कहानी के लेखक कौन है। ऑप्शन है चंद्रधर शर्मा गुलेरी, रामचंद्र शुक्ल, किशोरी लाल गोस्वामी, लाला भगवान दीन। तो ठीक है, तो फ्रेंड्स देखिए इंदुमती कहानी के लेखक जो है किशोरी लाल गोस्वामी है। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा सी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है, समझ में आ गया होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है नौवां नंबर का कि विषय के आधार पर उपन्यास के कितने भेद हैं। तो देखिए ऑप्शन है तीन भेद होंगे, चार भेद होंगे, पांच भेद होंगे या छह भेद होंगे। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे विषय के आधार पर यदि उपन्यास का भेद पूछता है फ्रेंड्स तो भेद होता है पांच। कितने भेद होते हैं? पांच। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा सी वाला करेक्ट होगा कि विषय के आधार पर उपन्यास के टोटल कितने भेद हैं? पांच भेद हैं, ठीक है।
अब देखिए अगला सवाल आपका है कि उपन्यास के कितने तत्व हैं। देखिए यहाँ पे क्या पूछा, यहाँ पे भेद पूछा था कि कितने भेद हैं, यहाँ पे पूछ रहा है कि जो उपन्यास है उसके कितने तत्व हैं। तो ऑप्शन है चार होंगे, छः होगा, दो होगा या सात होगा। देखिए उपन्यास के जो तत्व हैं टोटल कितने हैं, छः हैं। तो इसका सही जवाब बी वाला करेक्ट होगा कि उपन्यास के तत्वों की संख्या छः है, जबकि उपन्यास के भेद पूछेगा तो कितना है, पाँच है। दोनों प्रश्न साथ में आप याद रखिएगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल आपके सामने है ग्यारह नंबर का, जो कि ये भी आपके पेपर के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी कई बार आपके पेपर में पूछा जा चुका है कि गोदान की विधा है, यानी गोदान कौन सी विधा है, कहानी है, उपन्यास है या एकांकी है या निबंध है। तो फ्रेंड्स देखिए जिस प्रकार से प्रश्न लिखा है सेम टू सेम इसी प्रकार के प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछ देता है, ठीक है, कि गोदान की विधा क्या है। तो फ्रेंड्स गोदान एक क्या है, एकांकी है। क्या याद रखेंगे, एकांकी। इन प्रश्नों को जरूर फ्रेंड्स आप लिख लीजिए और याद भी कर लीजिए कि गोदान क्या है, एक एकांकी है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा आपका, सी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के बारहवां नंबर का सवाल देखते हैं कि हिंदी का प्रथम उपन्यास माना जाता है। इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स, इसको भी साथ में याद रखिए कि हिंदी का प्रथम उपन्यास माना जाता है। ऑप्शन है चित्रलेखा को माना जाता है, या परीक्षा गुरु को माना जाता है, या टेढ़े मेढ़े रास्ते को, या गोदान को। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हिंदी का प्रथम उपन्यास किसे माना जाता है, तो परीक्षा गुरु को माना जाता है। तो इसका सही जवाब होगा परीक्षा गुरु। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा ये उपन्यास की बात कहा है, तो हिंदी का प्रथम उपन्यास कौन है फ्रेंड्स, परीक्षा गुरु है, ठीक है। चलिए अगले नंबर का सवाल, तेरहवां नंबर का सवाल देखते हैं कि तपोभूमि रचना किस विधा की रचना है, यानी तपोभूमि के बताना है कि किस विधा की रचना है। ऑप्शन है कहानी है, उपन्यास है, नाटक है या निबंध है। तो फ्रेंड्स याद रखिएगा कि जो तपोभूमि है एक उपन्यास है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला करेक्ट होगा कि तपोभूमि किस विधा की रचना है, तो ये एक उपन्यास है। समझ में आ गया होगा सवाल। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कर लीजिए इस प्रश्न को भी आप फ्रेंड्स, कि जयशंकर प्रसाद की रचना है, यानी जयशंकर प्रसाद ने कौन सी रचना की है। ऑप्शन है गोदान, कंकाल, गुनाहों का देवता या त्याग पत्र। तो जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित रचना का नाम है कंकाल, तो इसका सही जवाब क्या होगा, कंकाल, ठीक है। जयशंकर प्रसाद की रचना कौन सी है, तो कंकाल है। इस प्रश्न को याद रखिएगा। अगला सवाल है फ्रेंड्स चौदह नंबर का कि गिरती दीवारें के रचनाकार है, यानी गिरती दीवारें किसकी रचना है फ्रेंड्स। ऑप्शन है रामविलास शर्मा, अज्ञेय, शिव प्रसाद सिंह, उपेंद्र नाथ अश्क, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ पे गिरती दीवार की रचनाकार कौन है, तो उपेंद्र नाथ अश्क है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। समझ में आ गया होगा कि गिरती दीवारें की रचनाकार कौन है, तो उपेंद्र नाथ अश्क है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं देखिए अगला सवाल है न पंद्रह नंबर का कि नागा अर्जुन का उपन्यास है, ठीक है। ऑप्शन है गोदान है, आवारा मसीहा है, बलचनमा है या गुनाहों का देवता है। यानी फ्रेंड्स आपको बताना है कि जो नागा अर्जुन द्वारा लिखा गया उपन्यास कौन सा है, तो ये बलचलमा है। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा सी वाला करेक्ट होगा। आपका अगला नंबर का सवाल है सोलहवां नंबर का कि श्री जैनेन्द्र कुमार का उपन्यास है। आपको बताना है कि श्री जैनेन्द्र कुमार का उपन्यास है। तो फ्रेंड्स देखिए ऑप्शन है मृगनयनी है या बाणभट्ट की आत्मकथा है या त्यागपत्र है या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स देखिए सोलहवां नंबर का सही जवाब होगा सी वाला कि श्री जैनेन्द्र कुमार का उपन्यास जो है त्यागपत्र है। इस प्रश्न का सही जवाब सी होगा। चलिए अगले नंबर का सवाल को देखते हैं, सातवां नंबर का, सत्रहवें नंबर का कि सुनीता विधा की दृष्टि से रचना है। यानी सुनीता जो विधा है ये कैसी है, कहानी एक है, नाटक है या उपन्यास है या निबंध है। तो फ्रेंड्स देखिए सुनीता जो होता है, सुनीता जो है एक उपन्यास है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला करेक्ट होगा। समझ में आ गया होगा सवाल। अगले नंबर का सवाल को देखते हैं, इसको इंपॉर्टेंट कर लीजिएगा फ्रेंड्स, इस सवाल को तो आप इंपॉर्टेंट कर लीजिएगा कि इरावती के रचयिता है। इरावती के रचयिता कौन है, आपको बताना है फ्रेंड्स कि इरावती के रचयिता कौन है। ऑप्शन है शिव पूजन सहाय, ठीक है, यहाँ पे क्या बताना है, शिव पूजन सहाय है, जयशंकर प्रसाद जी हैं, आचार्य चतुरसेन है या सूर्यकांत त्रिपाठी निराला है। तो फ्रेंड्स देखिए इरावती के रचयिता जो है जयशंकर प्रसाद जी हैं, तो इसका सही जवाब होगा बी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। उन्नीस नंबर का है कि संगीत व संवाद के माध्यम से किसे प्रस्तुत किया जाता है। तो फ्रेंड्स जो संगीत व संवाद होता है किस माध्यम के द्वारा इसे प्रस्तुत किया जाता है, तो ऑप्शन है नाटक के द्वारा, कहानी के द्वारा, उपन्यास के द्वारा, एकांकी के द्वारा। इसका सही जवाब होगा आपका ए वाला कि संगीत व संवाद के माध्यम से हम नाटक को प्रस्तुत करते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, ए वाला करेक्ट होगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, इसे भी आप इंपॉर्टेंट कर लीजिएगा क्योंकि ये प्रश्न आपके पेपर में आ चुका है। क्या है कि आज़ाद शत्रु किस विधा की रचना है। आज़ाद शत्रु जो है एक एकांकी है, या कहानी है, या उपन्यास है, या नाटक है। तो फ्रेंड्स देखिए जो आज़ाद शत्रु है एक नाटक है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, डी वाला करेक्ट होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपको 20 महत्वपूर्ण हिंदी के बहुविकल्पी प्रश्न कराए हैं। ये सभी प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। कुछ ऐसे भी प्रश्न हैं एक्सपेक्टेड जो आपके बोर्ड के एग्जाम 2024 में आएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स देखिए ये आपका हिंदी का पार्ट टू था जिसमें आपको 20 बहुविकल्पी प्रश्न कराए हैं। इसी प्रकार के प्रत्येक सब्जेक्ट के प्रत्येक चैप्टर का बहुविकल्पी प्रश्न और वस्तुनिष्ठ प्रश्न सभी आपको हल कराते रहेंगे। तो फ्रेंड्स यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कोई भी वीडियो अपलोड करते हैं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास चला जाए, ठीक है।